नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं हमारा चैनल बिजनस टिप्स एंड ट्रिक्स आज हम आपसे एक बहुत ही जरूरी टॉपिक पर बात करेंगे और ये टॉपिक है बिजली जिसकी जरूरत हम सभी को पढ़ती है अपनी दैनिक जरूरतों को पूरा करने के लिए जैसे कि टीवी चलानी है तो बिजली चाहिए पंके कूलर एसी चलाने है तो बिजली चाहिए अगर ये सब नहीं चलाने तो भी रोशनी के लिए तो बिजली चाहिए ही चाहिए जिसके लिए हम अपनी कमाई से एक मोटी रकम बिल के रोप में हर महीने बिजली विभाग को देती है बिल जमा करने के बावजूद भी ज्यादा तर समय बिजली गुल रहती है या फिर उस वक्त नहीं आती जब हमें जरुवत होती है तो दोस्तों आपने कभी सोचा है कि ऐसी बिजली हो जो जरुवत की समय पर हमें मिल जाए अपने घर और ओफिस आदी में इस्तेमाल के लिए जब हम चाहे तब और कभी भी उसका बिल ना देना पड़े तो दोस्तों आपको मैं बता दूँ कि ऐसी बिजली बन चुकी है एक बात और स्पस्ट कर देना चाहती हूँ कि यहां मैं किसी प्रोड़क्ट्स या वस्तू की विज्यापन नहीं कर रही हूँ मेरा मकसद आप लोगों तक नई और सटिक तकनिक पहुँचाना है तो चलिए शुरू करते हैं यह ऐसी बिजली है जिसे आप किसी भी काम के लिए इस्तिमाल कर सकते हैं और बड़ी बात यह है कि इसका निर्मान आप खुद अपने यहां कर सकते हैं और निर्मान करने या बिजली बनाने में एक रुपय का भी खर्च नहीं आएगा बस आपको एक बार कुछ रुपय खर्च करने पड़ेंगे यह सिस्टम अपने घर पर इंस्टॉल करने के लिए और इसको आप अपनी जरुवत के अनुसार छोटा या बड़ा जो भी आपके लिए उचीत हो उसी हिसाब से ले सकते हैं तो चलिए जानते हैं यह क्या है किसने बनाया है और किस कीमत में मिलेगा आपको यह सिस्टम बनाया है अजय चौधरी ने जो की बिहार में वैशाली जीले के सहदेई प्रखंड में बाजीत पूर कस्तूरी गाओं के रहने वाले हैं पढ़ाई लिखाई अच्छी नहीं रही मैट्रिक में ही फेल हो गए कुछ समय बाद गुआहाटी चले गए वहाँ पर रहकर लिफ्ट और इन्वर्टर बनाने का काम शुरू कर दिया अब उन्हें बिजली की परिशानी से जूजना पड़ा तो सारा काम छोड़ कर एक ऐसा जनरेटर बनाने की ठान ली जो बिना इंधन के चले 14 साल अथम मेहनत करने के बाद आखिर कार उन्हें काम्याबी मिल ही गई उन्होंने एक ऐसा जनरेटर तयार किया जिसे चलाने के लिए ना तो डीजल की जर्वत होती है और ना पेटरोल की अजे द्वारा बनाया गया जनरेटर एक छोटी सी 500 रुपए की बैटरी से चलता है जो की एक बार खरिदने के बार ये बैटरी पांच से साथ साल तक काम करती है ये जनरेटर आंतरिक उर्जा के सिधान पर काम करता है इसलिए अजे ने इस जनरेटर को नाम दिया है इंटरनल एनरजी जनरेटर अजय ने सबसे पहला जनरेटर एक केविये का बनाया था जिससे 200 वोल्ड की अनरजी मिलती थी फिर इन्होंने ये काम 50 केविये तक करने की ठानली और सफल भी रहे एक केविये की उर्जा से 3 पंके, एक कलर टीवी, 10-10 वाट के 10 CFL जलाने के अलावा मोबाइल वर लैप्टॉप चार्ज कर सकते हैं इस मॉडल को 2005 में ततकालिन राष्टरपती, एपी जे अब्दुल कलाम और मुखे मंतरी नितीश कुमार को भी दिखा चुके हैं लेकिन नौन मेट्रिक अजय को यहां भी तवज्जो नहीं दिया गया, अजय ने अपने जनरेटर को साहिल रिसर्च एंड टेकनोलोजी लिमिटेट के नाम से पेंटेट करा रखा है पुझी के अभाव में बड़े पैमाने पर जनरेटर का उत्पादन नहीं कर पा रहे हैं, जनरेटर में एक मोटर, एक अल्टिनेटर तथा एक डाइनेमो को 12 वोल्ट की बैटरी के साथ जोड़ा गया है प्लस और माइनस के एक एक पॉइंट से मोटर में सप्लाई दी गई है जिसे अल्टिनेटर और डाइनेमो चलते हैं एक सिस्टम या जनरेटर की कीमत 25 से 30,000 रुपए है अगर आपको हमारी जानकारी अच्छी लगी है तो हमारे चैनल को देखते रहे बिजनस टिप्स और ट्रिक्स को और हमारे चैनल को लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूले थेंक्यू